हर हर महादेव, उमेदे आप सभी लोग अच्छे होंगे, और भी अच्छे रहे, अच्छे से आप यात्रा है करेज आदिकला सारदाम यात्रा सारी, उसके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि कल पितोरागड में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ, जो कि मत लगवग यहाँ पर तीन टैमपोट रेवलर, लगवग उसके अंदर थे 48 लोग, 48 परसंट थे, वो आयवे थे यहाँ पर होटल में रुखे थे, तो एकदम से हमें पर पताने लगा, बट इतनी भीड देखके थोड़ा सा मुझे डाउट हुआ कि ये आदिकलास के यात्री है, तो फिर एक बार मैंने इग्नॉर भी किया, मैं हो सकता साइट गूमने के लिए आये हो, इस समय पर आ जाते हैं, और वो सारे के सारे साउथ से थे, मोस्त राइधराबाद या उसके आसपास से थे, उनको हिंदी नहीं आती थे, उसमें से एक या दू, आइधिंक तीन ज मैंना सौक दो गया पूरा, कर आदी के लास के लिए इस समय जब की यातरा दो बंद है, तो ये इन्फोर्मेशन हमने भी उनको दी थी कि यातरा दो बंद है, वो के पता हमें तो यहांने के बात पता चला कि ओपर अभी नहीं जा पा रहे हैं, तो अभी हमारे वो गए हैं ह करने के लिए हैली कॉप्टर से जाएंगे, और आज वेदर खराब है उसके वज़े से जहां नहीं सकते हैं, अलाकि उजने थोड़ा बंदा बंदी आ रहा था, तो इतने सारे लोग जो यहां से हैली जा रहा है, तो हैली अभी विंटर विंटर चल रहा है, और एक में से न कर रहे हैं, और कल सुबह की जो बात थी, तो कल सुबह भी इनको जब ब्रीफिंग हो रहा था, तो हमें तो वहां पर नहीं था, तो उसके बाद में जब उन से बात सीथ हुई, तो वो कह रहे है कि हैली का भी वैदर की वज़े से टेक आप नहीं कर पा रहा है, तो अभी हम जुलागार गुमा के वापस लेके आ गए, जबकि बोला धार्चुलागा था, तो यहां पर भी मतलब उनके साथ फ्रॉड ही किया सकते हैं, जब वो वापस यहां पर आये, तो बादचित की यहां गुम के आए, हम तो ऐसे डिसकसन चल रहा था था, उनका हम फ्रॉड हुआ है, हमें चूट बोल के यहां पर लाया गया है, अब इसके अंदर कुछ यहां के लोकल्स भी सामिल थे, एक से दो लोग थे, जो पिथरा गड़के तो नहीं है, वो सबसे ज़्यादा तो मुझे वही बंदा फ्रॉड लगा, सबसे बड़ी प्रॉबलम इनक और यहां के लोगों को वो लेंग्यवेज नहीं आती तो एक ही मेडियेटर था जो उनके साथ एजेंड था, जो भी कम्मुनिकेसन उनके साथ करना होता तो यह सब सोच के उन सब लोगों को भी यह चीज तो समझ में आई गया थी, कि उनके साथ फ्रॉड हुआ है, जबकि कि उनके 35,000 समतिंग कुछ उन से लिया था से एधराबाद से एधराबाद या तक आधिकलास के नाम पर, जबकि आधिकलास के लिए होई नहीं रही है, कोई ना कोई लोकल्स भी थे चाहिए चकोरिया इसके आसपास के जो जिन्नोंने उनको गाइड किया था कि आने के एधराय नहीं हो. इतना पैसा वो खर्च करते हैं, यहां को ऐनको पतार लग रहा है की, इनको पटार इंस बंहां, जुलागाड लेके जा रहे हैं, पातल भूने सो लेके जा रहे हैं, यहां ले जाके उनका जो टाइम है बस वो टाइम अन्चूम कर आके वापस उनको छू व्ऱाइज ताकि आप लोगों के साथ यह ना हो प्राइज ना हो कि अभी यह तो सुरुआत है मैं बता रहा हूं को कि अभी तक तो अपन चारदाम यात्रा केदाना यात्रा से रिलेटेट फ्राइज के बारे में सुन रहे थे तो इस साल आपको बहुत सुनने को मिलेंगे देखना बहुत जादा अब आप लोगों को तोड़ा सा चौकनना रहना है और जो भी आप प्लानिंग कर रहे हो जए कहीं भी बुकिंग कर रहे हो तो पूरा ध्यान रखके करो कैसे आप इन फ्रॉट सी बच सकते हो मैं वह भी आपको बताने वाला हूं सबसे जादा तो यह उन लोगों को आई कि जहां पर language barrier आ रही है जैसे south से आ रहे हैं तो सब लोगों को ना तो हिंदी आती है ना सब लोगों को English आती है लोकल लेंग्विज आती है तो पर लोकल लेंग्विज यहां पर ज़्यादा कोई समझता नहीं है तो अब वह बताएंग कि जो आपका अ सब्सक्राइब करो कि यहां पर तो सबसे पहला काम यह करो कि यहां तो करो खुद से प्लानिंग ताकि अब जासे कंपनी के साथ आए तो वह कुछ डिसिजन ले नहीं सकते अगर खुद से आये होते तो लोग कहीं और चीजी देख लेते उनको पता होता चार्जी और पहले ठीक है अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हो या फैमिली मेंबर को भीजना चाहा रहे हो तो किसी कंपनी के साथ बेजो देखो को इन्डीविजुल फ्रॉट करता है तो आप जाके क्या कंप्लेण कर लोगे इन कहां उसको पकडर लोगे जो ट्रॉस्टेड कंपनी होगी तो बार की यहां की भी company हो सकती है जिसको आप जानते हो ट्रस्ट करो उनके साथ करो इसके अलावा आप किसी और पर ट्रस्ट मत करो fraud हो जाएगा यह आप कर सकते हो कि वहां से आप धार्चुला या पितोरागर तक आ जाओ यहां से बात करके रूबरू सारी चीज़े पता करके फिर आप उनसे opt करके फिर आप आगे जा सकते हो तो वो भी एक option अच्छा रहेगा उसमें लास्ट मोमेंट पर यह रहता है कि इस्टे आपको अच्छे मिलेंगे नहीं मिलेंगे वह एक थोड़ी सी मतब कहते हैं कि headache आपको लेनी पढ़ सकती है और तोड़ा compromise जो इसी stage में करना पढ़ सकता है हो सकता है आपको अच्छा मिल भी जाए दोनों सीजे होती है actually concern हदिकलास यात्रा को लेखे और भी जादा इसलिए हो जाता है क्योंकि यह कोई 2-5,000 की यात्रा नहीं है जहां पर आपको अगर किसी trusted company से करते हो तो लगवक 25-35,000 की बीज में खर्चा आता है और खुछ से करते हो तो लगवक तो भी आपका 20-25,000 तक खर्चा आई जात तो मतलब बड़ा दुक होता है दूसरा पैसा भी इतना बड़ा impact तो पढ़ता है दूसरा time भी तो जा रहा है क्योंकि एक-दू दिन की यात्रा नहीं है इस यात्रा में भी आपके काफी time लगता है मतलब सही से करोगे तो 7-8 दिन आपके अराम से लग जाते हैं यह तो मैं आपको कार्डगोजा में डेली से बता रहा हूं अगर आप और पी साउथ से आ रहे हो तो 2-4 दिन तो आने जाने के और यह एक्स्ट्रा मान ही लोग तो 12-15 दिन वैसी लग जाते हैं अब इतनी बड़ी जब यात्रा कर रहे हैं तो उसके बाद में जब यह फ्रॉड हो जा प्रॉड से बच के रहे हैं जो ट्रस्टेट हो उनके साथ ही जाओ अब उनको आइडेंटिफाइए करने का एक ही मतलब जो है सॉल्यूजन वह पहला है कि वह आपको सबसे कम रेट में देंगे अगर पैकेज की बात करोगे या गाली की बात करोगे हमेशा सब से कम पैसों म बात पता लगे कि यहां कि आप अगर आपको बोल वी देखिक अब यहीं चीज है क्या करें तो आप क्या अगर लोगे वाह पर कुछ नहीं कर सकते हैं पलानिक करके हो कुछ पैसा उनको दे चुके हो बाकिए भी हो सकता साथी दे चुके हो डब-तक फिला पांप्रोमई से म प्लान कीजेगा सब कुछ अच्छे से जान के फिर ही आप प्लान कीजेगा ताकि आपका पैसा और समय दोनों बचे तो आई होप यह information आप लोगों के लिए helpful रहा होगा अच्छा लगा तो please आप लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लिजिए क्योंकि ऐसे informative वीडियो में आप लोगों के लिए लाता रहता हूं ताकि आप लोगों का पैसा और समय दोनों बच सके और fraud से आप बच सको तो मिलते हैं किस अगले वीडियो में तब तक लिए बावाए हर हर महादेव